अक्सर जब भी आप प्लेन से सवारी करने के लिए निकलते हैं तो आपको एक निर्देश दिया जाता है, या तो अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लें या फिर इसमें फ़्लाइट मोड ऑन कर दें। और ये ऐसा एक सवाल है जो कई लोगों को परेशान किए हुए है कि आखिर एक छोटा सा फोन इतनी बड़ी प्लेन को क्या नुकसान पहुंचा सकता है। हालांकि कई लोग तो ऐसे हैं जो आमतौर पर प्लेन का सफर करते हैं तो प्लेन के अंदर दाखिल होते ही अपने फोन का फ़्लाइट मोड ऑन कर लेते हैं। लेकिन आज आपको उन सवालों का जवाब मिलेगा जो लगातार आपको परेशान किए हुए हैं। नमस्कार, मैं हूं किरण और आप देखना शुरू कर चुके हैं Newstrack. अगर आप प्लेन में सफर कर रहे हैं और आपके फोन का डेटा ऑन है या फिर नेटवर्क ऑन है तो इससे सीधा-सीधा असर पड़ता है प्लेन के कम्युनिकेशन में। इससे नेविगेशन में भी प्रॉब्लम आती है, जिससे सीधे तौर पर पायलट खुद को कनेक्ट नहीं कर पाता और उसे साफ निर्देश नहीं मिल पाते। यही वजह है कि कई बार प्लेन क्रैश होने, कम्युनिकेशन क्लियर ना होने की बातें सामने आई हैं। बताया जाता है कि किसी भी फ्लाइट के उड़ान के दौरान अगर पैसेंजर विमान के अंदर अपने मोबाइल फोन को फ़्लाइट मोड में नहीं डालते हैं तो मोबाइल फोन के सिग्नल से फ्लाइट के कम्युनिकेशन पर असर पड़ता है। इससे पायलट को कंट्रोल रूम से कम्युनिकेशन में परेशानी होती है और विमान अपना रास्ता भटक सकता है। नेटवर्क ऑन रहने पर रेडियो फ्रीक्वेंसी में बाधा बनेगी और ये बाधा आपके जीवन को बाधा में डालने के लिए काफी है। यानी आपको अपनी जिंदगी बचाने के लिए, आपको सुरक्षित रखने के लिए ही ये फ़्लाइट मोड ऑन वाला निर्देश दिया जाता है। इससे पायलट को कोई फायदा नहीं है। फ़्लाइट मोड ऑन करना कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। फ़्लाइट मोड ऑन रहने पर भी अपने मोबाइल का इस्तेमाल तो आप कर ही सकते हैं। आप इसमें सेव किए गए वीडियोस देख सकते हैं, गेम खेल सकते हैं, साथ ही साथ कैमरे का भी प्रॉपर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि फ़्लाइट मोड ऑन होने से आपको किसी दिक्कत को झेलना पड़े, क्योंकि कुछ घंटों के सफर में अगर आप किसी से बात नहीं भी करेंगे और अगर उन्हें पता है कि आप दो घंटों में उनके सामने होंगे तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये बात हम सभी को पता है कि मोबाइल में जो भी काम होता है, चाहे वो नेट यूज करना हो या फिर किसी से दूसरी जगह पर बात करना, ये सब कुछ वेव्स के जरिए ही पॉसिबल है। और यही वेव्स मदद करती हैं पायलट्स को उनके डायरेक्ट कंट्रोल रूम में कम्युनिकेट करने के लिए। प्लेन में मौजूद कर्मी भी अपने स्टेशन से वेव्स के जरिए ही बातचीत करते हैं और कमांड्स देते और लेते हैं। यही वजह है कि फोन ऑन रहने पर पायलट सीधे-सीधे कम्युनिकेट नहीं कर पाता और प्लेन अपना रास्ता भटकने के लिए मजबूर हो जाती है। और कभी-कभी तो पायलट सही निर्देश ना सुन पाने की वजह से क्रैश होने तक की संभावना को सामने ला देता है। आपने भी कई सारी फिल्म्स और ऐसी सच्ची घटनाएं देखी होंगी जहां पर इस बात को बताया गया कि पायलट से सही कम्युनिकेशन नहीं हो पाया, जिसकी वजह से पता नहीं चल पाया कि आखिर प्लेन में दिक्कत है क्या। तो कुल मिलाकर ये जान लीजिए कि ये फ़्लाइट मोड ऑन करना आपकी जान और आपकी सुरक्षा के लिए ही किया गया काम है। हम उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपके काम आई होगी और आपको आपके कुछ सवालों का जवाब तो मिल ही गया होगा। आपके लिए ये जानकारी इकट्ठी की है हमारी साथी अक्षिता ने, और आपको ये जानकारी कैसे लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हमारे साथ बने रहिए और लगातार देखते रहिए Newstrack.